भीषण गर्मी के बाद से जिला अस्पताल में भी मरीजों की कतारें लगी हुई हैं और सबसे बड़ी बात यह है कि जो यहाँ पर पैथोलॉजी लैब है, जो उसमें टेस्ट होते थे, उनकी संख्या भी इस भीषण गर्मी के बाद एक महीने में बीस हजार से और ज़्यादा हो गई है। ये तस्वीरें दिखा देता हूँ, जिला अस्पताल की पैथोलॉजी लैब की हैं और यहाँ सुबह से ही आप देखिए कि मरीजों की जो कतारें हैं वो यहाँ पर लग जाती हैं। जो ओपीडी में डॉक्टर्स बैठते हैं वो डॉक्टर्स यहाँ पर जो ब्लड के सैंपल्स हैं वो यहाँ पर जांच के लिए भेजते हैं और आप देखिए कि जहाँ भी कैमरे की नज़र जा रही है वहाँ आपको जो मरीजों की कतारें हैं वो यहाँ पर नज़र आ जाएंगी। सबसे ज़्यादा बड़ी बात यह है कि चूंकि स्टाफ जिस तरीके से यहाँ पर है और अचानक से बीस हज़ार पर मंथ की जो रिपोर्ट्स हैं, जो जांचें हैं वो यहाँ पर बढ़ गई हैं, उससे कहीं ना कहीं स्वास्थ्य महकमे के सामने भी जो परेशानी है वो आकर खड़ी हो गई। आप ये देखिए कंप्यूटर सिस्टम है और यहाँ पर जो तमाम लैब का जो आंकड़ा है वो यहाँ पर डाटा रखा जाता है। जो भी सैंपल यहाँ पर दिए जाते हैं उसके बाद कलेक्ट करने के बाद उनको एक नंबर यहाँ पर दिया जाता है और उस नंबर के बाद आ, जो आ, ब्लड का सैंपल इन्होंने लिया है उसकी जो रिपोर्ट है वो यहाँ आ जाती है। दूसरी तस्वीर और मैं आपको दिखाऊंगा, एक और तस्वीर दिखा देता हूँ लैब की कि देखिए किस तरीके से यहाँ लैब में जो ब्लड के सैंपल हैं वो यहाँ पर लिए जा रहे हैं। और यहाँ ये देखिए ये लैब है और यहाँ पर जो तमाम सैंपल हैं वो यहाँ पर लिए जाते हैं। ये ब्लड के सैंपल यहाँ पर लिए जा रहे हैं। आप ये देखिए किस तरीके से यहाँ पर जो जांच है वो की जा रही है। पूरा स्टाफ यहाँ इसी तरीके से लगा रहता है। और आप ये देखिए ये ब्लड के सैंपल यहाँ पर लिए जा रहे हैं और जो इसकी रिपोर्ट है वो रिपोर्ट यहाँ पर कलेक्ट करने के बाद यहाँ पर दे दी जाएगी। ये देखिए ये ब्लड के सैंपल यहाँ लिए जा रहे हैं और ये यहाँ पर जो ब्लड की जांच है वो यहाँ पर हो रही है। आ, दूसरी तस्वीर दिखा देता हूँ कि दूसरी तस्वीर में देखिए कि यहाँ पर भी जो सैंपल है वो यहाँ पर बायोकेमिस्ट्री के जो सैंपल है वो यहाँ पर लिए जाते हैं और उसके बाद जो रिपोर्ट है वो रिपोर्ट बनाकर यहाँ पर सौंप दी जाती है। और उसके बाद जो मरीज़ हैं, जो मरीज़ के तीमारदार हैं, जो भी यहाँ पर आते हैं वो अपनी रिपोर्ट लेकर चले जाते हैं। लेकिन जैसे जैसे गर्मी बढ़ती जा रही है वैसे वैसे जिला अस्पताल में मरीजों का जो आंकड़ा है वो और भी ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। एक तस्वीर तो मैंने आपको दिखा दी कि किस तरीके से यहाँ मरीजों की कतारें लगी हैं और दूसरी तस्वीर दिखाई है कि कैसे यहाँ पर जो ब्लड के सैंपल हैं वो यहाँ पर लिए जाते हैं। लेकिन चौंकाने वाली बात यह है कि जो आ, रिपोर्ट्स हैं, जो यहाँ पर ब्लड के सैंपल्स दिए जा रहे हैं, उनका आंकड़ा एक महीने में जो अब तक पिछले अगर महीने की बात करें तो जो एक लाख के करीब तक होता था वो बढ़कर अब महीने में एक लाख बीस हजार के आंकड़े को पार कर गया है। यानी बीस हजार ज़्यादा और जो सैंपल्स हैं वो यहाँ पर भीषण गर्मी के बाद लिए जा रहे हैं और तमाम स्टाफ इस बात को लेकर परेशान है कि अचानक से लैब पर लोड बहुत ज़्यादा बढ़ गया है।
देखिए फरवरी फरवरी से अभी तक जो है मार्च अप्रैल में जो डिफरेंस आया है वो लगभग बीस से बाईस हज़ार इन्वेस्टिगेशन इंक्रीज़ हुए हैं।
थोड़ी आवाज़
और अभी मरीज़ों का जो है डायरिया वॉमिटिंग के मरीज़ अभी ज़्यादा आने शुरू हुए हैं और रूटीन में तो जांच आ ही रही हैं जो भी आ रही हैं इंडोर से और आउटडोर से।
कौन सी जांचें ज़्यादा बढ़ी हैं वैसे?
जांचें तो नॉर्मली सारी हो रही हैं, एग्जैक्टली तो नहीं कह सकते कि कौन सी जांचें ज़्यादा बढ़ी हैं।
हाँ, तो ये इसके पीछे की क्या वजह है? गर्मी क्या चीज़ है डॉक्टर साहब?
हाँ, हीट वेव की वजह से काफ़ी पेशेंट्स बढ़ गए हैं यहाँ पे, इसलिए जांचें भी बढ़ती जा रही हैं और अभी और बढ़ेंगी आने वाले समय में।
हाँ, हाँ, कितनी उम्मीद करें?
चल हो जाएगा करीब डिफरेंस फरवरी का अगर काउंट करें तो उससे डिफरेंस हमारा करीब चालीस हज़ार पर मंथ के करीब इंक्रीज़ हो जाएगा।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।